आलू और Chole की सब्ज़ी खाना हर एक पसंद करता है क्योंकि उसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है। तो आज हम आपको ऐसे ही एकदम टेस्टी बिना ग्रेवी बिना खड़े मसाले की Chole aur Aloo ki Subji ki recipe बनाकर दिखाएंगे। मगर ये वीडियो शुरू करने से पहले I hope आपको मेरी ये recipe पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करें। हम यहाँ दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई डालकर इसे तड़कने देंगे। साथ ही यहाँ दो कटी हुई हरी मिर्च और छः से सात कड़ी पत्ते डालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज डालेंगे और इसे भी अच्छे से पकने देंगे। यहाँ प्याज और टमाटर को कट करके लिया है, आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना कर ले सकते हैं। आपको प्याज नहीं डालना है तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ प्याज आधा पक गया है। अब हम डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर। टमाटर डालने से हमारी सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। प्याज और टमाटर आधा पकने के बाद डालेंगे मसाले। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच मसाला मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लहसुन की पेस्ट। आप चाहे तो इसमें अदरक की पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से भून देंगे। मैंने यहाँ खड़े मसाले नहीं डाला है, आप चाहे तो इसमें खड़े मसाले डाल सकते हैं। मैंने पहले से ही Chole को भिगो कर रखा था। अब हम डालेंगे Chole. आप चाहे तो Chole को बॉईल करके भी डाल सकते हैं। अब हम सभी मसालों को Chole के साथ मिक्स करेंगे। सभी मसाले Chole के साथ पकने के बाद डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। मैंने यहाँ भिगोए हुए Chole लिया है, इसलिए Chole को पक, मसाले के साथ दो मिनट तक पकने देंगे और Chole मसाले के साथ दो मिनट तक पकने के बाद डालेंगे दो कप पानी। अगर आप उबले हुए Chole लेंगे तो यहाँ इतना ज़्यादा पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। दो कप पानी डालकर मिक्स करने के बाद छः से सात मिनट तक Chole को पकने के लिए ढक देंगे। छः से सात मिनट तक Chole को पकाने के बाद हमारे Chole पके हैं या नहीं इसे ट्राई करके देखेंगे और नहीं पके हो तो और दो मिनट तक पकाएंगे। यहाँ हमारे Chole छः से सात मिनट में एकदम परफेक्टली पक गए हैं क्योंकि मैंने इसे पहले से ही भिगोया था। मैं यहाँ ग्रेवी की जगह दो उबले हुए आलू मैश करके डाल रही हूँ। ग्रेवी वाली Chole की सब्ज़ी तो हमेशा खाते हैं, मगर मैं आज यहाँ बिना ग्रेवी वाली Chole की सब्ज़ी बना रही हूँ। ग्रेवी वाली Chole से ज़्यादा मुझे आलू वाली Chole की सब्ज़ी बहुत पसंद आती है। आप चाहे तो आलू की जगह ग्रेवी बनाकर भी डाल सकते हैं। हमारी सब्ज़ी की टेस्ट और भी बढ़ाने के लिए हम डालेंगे यहाँ हरा धनिया। अब इसे भी अच्छे से मिक्स करके और थोड़ा सा पकाएंगे और उसके बाद डालेंगे आधा कप पानी। पानी को अपने हिसाब से डालना है। आप सब्जी को ज़्यादा गाढ़ा रखना चाहते हो तो थोड़ा सा पानी डालें और पतली रखना चाहते हो तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालें, मगर ज़्यादा भी पतला नहीं करना चाहिए। ये देखिए, इतना ही पानी डालकर ऐसी गाढ़ी बनाना है, इसे ज़्यादा पतली ना बनाए। अब इसे और दो मिनट पकने के लिए ढककर रख देंगे। यहाँ दो मिनट हो गए हैं। अब हम चेक करेंगे कि हमारी सब्जी कैसी बनी है।
यहाँ देखिए, ग्रेवी की जगह आलू डालकर बनाई हुई है हमारी Chole की सब्जी बहुत ही सुपर और टेस्टी बनी है। अगर आप ज़्यादा मसाले नहीं खाना चाहते हो और ग्रेवी वाली की सब्ज़ी भी नहीं खाना चाहते हो तो ऐसी बिना ग्रेवी बिना खड़े मसाले की सिर्फ दो आलू डालकर Chole की एकदम होटल स्टाइल सब्जी बना सकते हो। इतनी सुपर और टेस्टी बनी हुई Chole aur Aloo ki sabji आप चपाती, चावल या ज्वार की भाकरी के साथ भी खा सकते हैं। पूरी और चावल के साथ ऐसी सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप भी ऐसे Chole aur Aloo ki sabji बनाकर ज़रूर खाइए, क्योंकि ये बहुत ही आसानी से और झटपट भी बन जाती है।
इसका टेस्ट तो
बहुत बढ़िया होटल की सब्जी जैसा होता है।